हेलो फ्रेंड्स वर्कम बैक टो गुड्डू आट स्टूडियो तो कैसे हैं आप लोग आई होप आई आच्छी होंगे तो आज हम बनाने जा रहे हैं रन्वीरकपूर का आउटलाइन ड्रौ करेंगे तो वह मैं कैसे ड्रौ करूंगा कौन से ग्रेड हेल्प करूंगा तो वी और चली वीडियो स्टार्ड करते हैं तो फ्रेंड्स आज हम जो ब्रौंग करने जा रहे हैं उसका जो रेफरेंस है यह है तो आपने जो रेफरेंस देखा है यह हम आज जो आउटलिंग करेंगे तो इसके लिए हम मैंने यहां पर ग्यूरिट बनाने के लिए आप यहां पर देख सकते हैं तीन सेंटीमेटर बाइटीन स्केर बनाऊंगा जो मेरा पेपर एफ़ोर साइज का है और मैं यहां पर छोड़ूंगा थ्री बाइट्री का करूंगा तो आप टूवाइटू का भी ले सकते हैं बर आपको यह देखना पड़ेगा कि आ आपका पेपर कौन सा एफ़ोर साइज है जा यह जो मैंसर्ड है एफ़ोर पर ही काम करेगा तो जो मैं स्केल पर लिया हूं यहां पर थ्री बाइट्री का गैप छोड़ कर रहा हूं तो मैंने चार तरफ जो इसके पॉइंट करके थ्री बाइट्री का थ्री सेंटी में लिया है और यहां पर मैंने दोनों साइड के जो पॉइंट मिलाए थे हैं वहां पर मैंने लाइन मार दिये हैं जैसे कि आप देख सकते हैं तो गाइस हमारे जो लाइन थे ग्रेड का जी बॉक्स से हमारे सरी भी बॉक्स बन चुके हैं आप देख सकते हैं तो यहाँ पर मैंने जो एप खोला ग्रीड एप का सब्सक्राइब नहीं कर? एक वीडिव नहीं लेकर आँगा जिसमें आप ग्रीड कैसे डाॉनवर कर सकते हैं वो मैं आपको बताँ गा तो जितने मेरे ब्यॉक्स बसक्राइब है मेरे यहाँ पर टोडॉल 10 बॉक्स है वह इस've येहाँ पर फन में दस बॉक्स ले लूँगा यहां पर टैन नूमबर डाइल कर लूँगा और जो हमारे सीधर वर्टिकल लाइन है वहां पर हम मैंने शेवन लिया है 7 box यहां पर मैंने count कर लिये हैं तो मैंने यहां पर जो आई से मैंने start किया है आप देख सकते हैं में बॉक्स वहां पर चार जो हमारे बॉक्स आरे चार से आ रहा है था 1,2,3,4 चार नुम्बर से आ रहे थे तो मैंने वहीं से स्टार्ड किया है जो मेरी रेफरेंस है उस हिसाब से वो गाईस आपको देखना पड़ेगा कि आपका रेफरेंस कौन से बॉ देख में आ रहा है तो मेरा चार यहां पर आ रहा था तो मैंने वहां से स्टार्ड किया है तो गाईस जो एप का लिंक है मों डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा तो आप इसली प्लेस्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं मैंने भी प्लेस्टोर से डाउनलोड कर किया है और आप देख सकते हैं जिस box में जो चीज आ रही है जो outline line बनानी चाहिए वो ही मैं outline कर रहा हूँ वाइस box के ज़ए ज़ु बनते हैं box में हमें जो जो चीज आती है वोगी चीज हमें ड्रौण नी चाहिए तो हमें easily हो जाता है box के साथ ही draw करना जो grid method है काफी easy हो जाता है इसे हमें draw easily हम कलाय आपलाइन कर सकते हैं तो काफी असान तरीका है इससे बनाने का अब कोई भी drawing बनाते हैं तो और गाइस जिसकी सिने अभी तक मेरी पिछली वीडियो नहीं देखिये तो उसके भी मैं link description में डाल दूगा तो आपको वहाँ पर जाके वीडियो देख सकते हैं तो उस वीडियो में भी आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा तो आया है तो आपको जैसे प्रोग करना उस्तुरी पर्टैक्टिमोरी आउट्राइनिंग आई है देख सकते हैं जाकि आप आप इसके बाद मैंने जो अलाइन थी आपको मांदार में दिख रही थी तो मैंने रीजर के खाल मिटा रिया है तांसे आपलाइनिंग तो आप जब हम शीडिंग करेंग अगली वीडियो में आपको यहां कैसे ब्लेंडिक करने वह आपको दिखांगा आज के लिए बस इतना ही थैंक्स फॉर वाचिंग